हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग सभी अच्छे होंगे। आज हमने अपना जो पिछला वीडियो है उसमें नीति आयोग और राष्ट्रीय विकास परिषद के बारे में पढ़ा था। आज हम अपना अगला चैप्टर देखते हैं, चैप्टर नाइन, और आपकी जो सेकंड बुक है उसका चैप्टर थर्ड, जो कि है इंडियाज़ Foreign Policy, भारत की विदेश नीति। और इसका जो कंटेंट है वो इस साल कुछ बदला हुआ है। आप फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, आपकी एनसीईआरटी की किताबों में कुछ अलग है और इस बार विदेश नीति के चैप्टर में आपके लिए केवल विदेश नीति के सिद्धांत, principles of foreign policy, India changing relations with other nation, और उसमें केवल चार देशों के साथ भारत के विदेश संबंधों का जिक्र किया गया है, जो है यूएस, अमेरिका, रशिया, चाइना और इजराइल। ठीक है, तो हम इसी के संदर्भ में अपना ये जो चैप्टर है इसको कंटिन्यू करेंगे। और आज हम सबसे पहले देखते हैं विदेश नीति के सिद्धांत, यानी भारत की विदेश नीति के प्रमुख सिद्धांत क्या-क्या हैं, किस सोच या विचारधारा को आधार बनाकर भारत अपनी विदेश नीति का संचालन करता है। तो विदेश नीति, सबसे पहले बच्चों एक मन में बात आ जाती है कि विदेश नीति क्या होती है। तो विदेश नीति विदेश यानी दूसरे देशों के साथ अपने संबंधों को हम किस तरीके से बनाएंगे, किस तरीके से हम उन संबंधों को बनाएंगे कि हमारे देश का हित जो है वो सर्वोपरि रहे। तो विदेश नीति एक ढांचा है जिसके भीतर किसी देश की सरकार बाहरी दुनिया के साथ अपने संबंधों को अलग-अलग रूपों में, यानी द्विपक्षीय रूपों में, क्षेत्रीय, जैसे सार्क, हम क्षेत्रीय संबंध हमारे देखते हैं, हम विदेशों दूर दूसरे कॉन्टिनेंट के साथ हमारे संबंध देखते हैं, बहुपक्षीय रूप में संचालित करते हैं। तो ये सारी चीज़ें विदेश नीति कहलाती हैं। वहीं कूटनीति किसी देश की विदेश नीति को प्राप्त करने की दृष्टि से विश्व के अन्य देशों के साथ संबंधों को प्रबंधित करने का एक कौशल है। ठीक है ना, कि हम किस तरीके से दूसरे देशों के साथ अपने संबंधों को बनाएं कि हमारे देश का लाभ उसमें सर्वोपरि रहे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे देश की जो छवि है वो सुधरे। किसी भी देश की विदेश नीति का विकास घरेलू राजनीति, अन्य देशों की नीतियों या व्यवहार एवं विशिष्ट भू राजनीतिक परिदृश्यों से प्रभावित होता है। ठीक है ना, शुरुआत के दिनों में ये माना जाता था कि विदेश नीति पूर्णतः विदेशी कारकों और भू राजनीतिक परिदृश्यों से प्रभावित होती है, यानी किसी दूसरे देश में क्या हो रहा है उससे हमारे देश की नीति प्रभावित हो रही है, या फिर हमारे देश की सीमाएँ, भू राजनीति मतलब सीमाएँ कहाँ कहाँ टच होती हैं, हम कहाँ आते जाते हैं, उससे हमारे रिलेशन निर्धारित हो रहे हैं। परंतु बाद में विशेषज्ञों ने यह माना कि विदेश नीति के निर्धारण में घरेलू कारक भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब इसको कैसे समझोगे आप कि मान लीजिए हमारे देश में सांप्रदायिक सौहार्द है, यानी हमारे देश में हर धर्म के लोग मिलजुल कर रहते हैं, तो क्या होगा? तो हमारे दूसरे देशों से रिलेशन भी बहुत अच्छे रहेंगे। पर अगर हमारे देश के अंदर किसी तरीके का धार्मिक कोई विवाद उत्पन्न होगा, हम किसी धर्म विशेष के लोगों के साथ लड़ेंगे, झगड़ेंगे, तो उस धर्म की बहुलता वाला जो देश है उससे हमारे रिलेशन अपने आप खराब होने लग जाएँगे। ठीक है ना? तो हमारे घरेलू विवाद जो है वो हमारे विभिन्न राष्ट्रों से संबंध, ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया आपको, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिससे कि हमारी घरेलू राजनीति हमारे विदेश संबंधों को प्रभावित करती है। ठीक है, अब भारत, हम भारत की बात करें तो भारत की विदेश नीति के मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी हमारा टारगेट क्या है, तो वो है कि किसी भी अन्य देश के समान ही भारत की विदेश नीति का मुख्य और प्राथमिक उद्देश्य, यानी सभी देशों का एक समान होता है, और वो होता है राष्ट्रीय हितों को सुरक्षित रखना। हमारे देश के राष्ट्रीय हित सुरक्षित रहने चाहिए। उल्लेखनीय है कि सभी देशों के लिए राष्ट्रीय हित का दायरा अलग-अलग होता है। भारत के परिप्रेक्ष्य में राष्ट्रीय हित के अर्थ में क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के लिए हमारी सीमाओं को सुरक्षित रखना, सीमा पार आतंकवाद का मुकाबला करना, ऊर्जा सुरक्षा, खाद्य सुरक्षा, साइबर सुरक्षा आदि शामिल है। अब ये देखो, ये सारी बातें हमारे लिए जरूरी है हमारे उद्देश्य में। आपको पता ही है कि हमें सीमा पार आतंकवाद से हम ग्रसित हैं। हम, हमारे जो सीमाएँ हैं ये बांग्लादेश से लगती है, नेपाल से लगती है, चाइना से लगती है, पाकिस्तान से लगती है। इन सब सीमाओं में क्या हो रहा है, घुसपैठ होती है, आतंकवादी आ जाते हैं अंदर और वो कुछ ना कुछ, जैसे पाकिस्तान है तो पाकिस्तान का जो आतंकवाद है वो तो पाकिस्तान सरकार के द्वारा प्रायोजित है, वो तो उन्हें फंडिंग देते हैं हमारे देश के अंदर आतंकवाद फैलाने के लिए। तो ये विदेश नीति का एक बहुत बड़ा इशू है हमारा। फिर खाद्य सुरक्षा, यानी हम किस देश से खाद्यान्न आयात करते हैं, हम खरीदते हैं, ठीक है, तो ये भी डिपेंड करता है कि हम ऐसे देशों के साथ अपने रिलेशन अलग बना के रखते हैं। फिर आजकल एक नई चीज़ हो गई है साइबर सुरक्षा। आप लोग अगर न्यूज़ वगैरह सुनते हैं तो आपने उसमें देखा होगा कि जितने भी हैकर्स होते हैं ये दूसरे देशों के हैं। जैसे आपने सुना होगा हमने टिकटॉक को बैन किया और कई चाइनीज़ ऐप बैन किए गए, और उन सब के पीछे क्या वो वजह बताई गई कि चाइना इससे डाटा चोरी कर रहा है, हम्म, लोगों के डाटा चोरी हो रहे हैं, पर्सनल डिटेल्स चोरी हो रही है। और ऐसे काम जैसे साउथ अफ्रीका के में सबसे ज़्यादा हैकर्स मिलते हैं, तो वहाँ से अगर कोई वेबसाइट है, वहाँ की कोई अगर आ, कोई ऐप है, तो उनको भी संदेह की दृष्टि से देखा जाता है। तो ये भी बहुत बड़ा इशू है साइबर सुरक्षा का, ठीक है।
फिर और क्या उद्देश्य है कि अपनी विकास गति को बढ़ाने के लिए भारत को पर्याप्त विदेशी सहायता की आवश्यकता है। हर देश को होती है, कोई भी देश अपने आप में अब पूर्ण नहीं है या ऐसा नहीं कह सकता कि उसे किसी की ज़रूरत नहीं है। तो हमें भी विदेशी सहायता की आवश्यकता है। विभिन्न परियोजनाओं में जैसे make in India, skill India, smart cities, infrastructure development, digital India, clean India आदि को सफल बनाने के लिए भारत को विदेशी सहयोगियों, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, वित्तीय सहायता, टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है। और उल्लेखनीय है कि हाल के कुछ वर्षों में भारत की विदेश नीति के इस पहलू पर नीति निर्माताओं ने काफ़ी अधिक ध्यान दिया, यानी मेन फोकस रखा है कि हमें विदेशों से कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी लेनी है। आप लोग सुनते होंगे जैसे कई सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो विदेशी सहायता से ही चल रहे हैं। जापान बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल हेल्प करता है हमारे को, फ्रांस हेल्प करता है। हमने राफेल विमान आप सबने नाम सुना होगा, किससे खरीदा? फ्रांस से खरीदा, ठीक है ना। तो इस तरह की सहायता की आवश्यकता देश को कदम कदम पर पड़ती है। और ये सहायता कब मिलेगी? जब आपके उस देश से अच्छे संबंध होंगे, कांटेक्ट अच्छे होंगे, तभी आपको उस तरह की हेल्प और टेक्नोलॉजी मिलेगी, चाहे आप उसका पैसा दे रहे हैं, ठीक है। कई चीज़ें थी, जैसे एक क्रायोजेनिक इंजन का मुद्दा था तो अमेरिका ने मना कर दिया, तो उस समय रूस ने दिया, भारत को ज़रूरत थी, भारत को अपने परमाणु कार्यक्रम के लिए आवश्यकता थी, परंतु अमेरिका ने नहीं दिया सहयोग और सोवियत संघ ने दिया हमें सहयोग। तो ये सब चीज़ें आपके विदेशी संबंधों पर आधारित होती हैं। फिर अगर हम संक्षेप में देखें तो भारत की विदेश नीति के मुख्यतः चार महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं। तो चार कौन-कौन से महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं? भारत को पारंपरिक और गैर पारंपरिक खतरों से बचाना। तो पारंपरिक और गैर पारंपरिक खतरे क्या होते हैं? पारंपरिक खतरे क्या है? विदेशी आक्रमण। और गैर पारंपरिक क्या है? जो अब नए पैदा हो गए, जैसे आतंकवाद, महामारी, ये सब गैर पारंपरिक खतरे हैं, इनसे बचाना विदेश नीति का टारगेट होता है। अब महामारी क्या है? ये गैर पारंपरिक खतरा है ना, वैसे देखा जाए तो ये विदेशी, विदेशों से ही आई ना ये बीमारी, और पूरा भारत इसकी गिरफ्त के अंदर आ गया। और हम विदेश नीति के हमको क्या-क्या करना था, हमें किस तरीके से चाइना के पैसेंजर को समय रहते ना बैन कर देना था, और अब आगे भी वैक्सीन के लिए क्या होगा, हमारे जिस देश से रिलेशन अच्छे होंगे, अगर उस देश ने वैक्सीन का पहले निर्माण कर लिया तो वो हमें देगा, उसका फार्मूला देगा, हमारी कंपनियों के साथ करार करेगा, और अगर उस देश से रिलेशन हमारे अच्छे नहीं है तो वो हमें नहीं देगा, ठीक है। पर भारत के साथ ये चीज़ है वैक्सीन को लेकर तो कि भारत का बाजार इतना बड़ा है कि हर देश चाहता है कि वो अपनी वैक्सीन यहाँ पर बेचे, तो वो दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी इसमें विदेश संबंध बहुत इंपॉर्टेंट आ जाते हैं।
ऐसा वातावरण बनाना जो भारत के समावेशी विकास के लिए अनुकूल हो, जिससे देश में गरीब से गरीब व्यक्ति तक विकास का लाभ पहुँचे, ये भी विदेश नीति का उद्देश्य होता है। यह सुनिश्चित करना कि वैश्विक मंचों पर भारत की आवाज़ सुनी जाए और विभिन्न वैश्विक आयामों जैसे आतंकवाद, जलवायु परिवर्तन, निशस्त्रीकरण और वैश्विक शासन के मुद्दों को भारत प्रभावित कर सके। तो ये सारी चीज़ें भी चाहता है कि विदेश नीति का जब की बात आए और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जब कोई सम्मेलन हो तो भारत की आवाज़ सुनी जाए, अब सुनी जाती है भारत की आवाज़। विदेश में भारतीय प्रवासियों को जोड़ना और उनके हितों की देखभाल करना। इसमें सबसे महत्वपूर्ण भारतीय विदेश नीति के मूलभूत सिद्धांतों में उल्लेख होता है पंचशील के सिद्धांत का, ठीक है। ये भारत चाइना रिलेशन में मैंने आपको ऑनलाइन क्लास में भी पढ़ाया था। यहाँ पंचशील के सिद्धांत में उल्लेखनीय है कि यह सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ चौवन में 1954 में चीन के तिब्बत क्षेत्र तथा भारत के मध्य संधि करने के लिए प्रतिपादित किया गया था। ये सिद्धांत चीनी जो राष्ट्रपति थे चाउ एन लाई और भारतीय प्रधानमंत्री नेहरू के बीच में ये समझौता हुआ था, जिसे पंचशील के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। और इसके बाद इस सिद्धांत का प्रयोग भारत ने वैश्विक स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को संचालित करने के लिए किया। और ये पाँच सिद्धांत क्या थे? भारत की विदेश नीति का जब प्रश्न आता है तो उसमें कई बार ये अलग से प्रश्न आ जाता है दो नंबर का कि पंचशील के सिद्धांत क्या हैं। तो आपको ये पाँचों सिद्धांत पता होने चाहिए कि सब पहला नंबर एक है, एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का पारस्परिक सम्मान करना, पारस्परिक आक्रमण ना करना, यानी एक दूसरे पर अटैक नहीं होगा, परस्पर हस्तक्षेप ना करना अंदरूनी मामलों में, यानी आपके जो आंतरिक मामले हैं, घरेलू मामले हैं, उनमें किसी तरह का वो हस्तक्षेप नहीं करेगा। समता और आपसी लाभ, आपसी लाभ यानी आपस में लाभ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा संधियाँ समझौते करना। और शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, सह अस्तित्व का मतलब होता है कि एक दूसरे के अस्तित्व को स्वीकार करना और शांति बनाए रखना, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण भारतीय विदेश नीति के सिद्धांत हैं। उसके बाद आता है पॉइंट कि भारतीय विदेश नीति की प्रमुख विशेषताएँ क्या हैं। वो देखिए, भारत किसी विशेष देश के विरुद्ध किसी अन्य देश या देशों के समूह द्वारा प्रतिबंध लगाए जाने का समर्थन नहीं करता, क्योंकि महाशक्तियों ने इस चीज को एक अपने जिसको कहते हैं ट्रंप कार्ड के रूप में यूज किया कि कई वस्तुओं पे प्रतिबंध लगा देते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि विकासशील देश हैं, छोटे-छोटे राष्ट्र हैं, ये उनकी मदद पे निर्भर करते हैं, तो मदद रोक देते थे, तो उससे उस देश का बहुत ज़्यादा नुकसान होता था। कई तो बहुत ज़रूरी काम पूरे नहीं हो पाते थे। भारत पर भी कई बार प्रतिबंध लगाए गए, अमेरिका ने लगाए। परमाणु जब हमने परीक्षण किया तो अमेरिका ने बहुत सारे परीक्षण हमारे पर प्रतिबंध लगा दिए।
तो ये सब प्रतिबंध जो ऐसे लगाए जाते हैं अंतर्राष्ट्रीय रूप से, भारत इनका विरोध करता है। और कब तक करता है? जब तक कि ये प्रतिबंध अंतर्राष्ट्रीय सर्वसम्मति के साथ आरोपित ना किए जाएँ, यानी कोई अंतर्राष्ट्रीय संस्था इन प्रतिबंधों को ना लगाए। धातव्य है कि भारत ऐसे शांति सैन्य अभियानों में भी हिस्सा लेता है जिनमें संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना बल शामिल किया गया हो। भारत अन्य देशों के आंतरिक मामलों में दखलंदाजी करने में विश्वास नहीं रखता, परंतु यदि कोई देश अनजाने में या जानबूझकर भारत के राष्ट्रीय हितों को प्रभावित करता है तो भारत बिना समय बर्बाद किए हस्तक्षेप करने से भी नहीं झिझकेगा। फिर अगली विशेषता क्या है? भारत आक्रामकता के स्थान पर निर्माणात्मकता पर जोर देता है, यानी भारत अटैक नहीं करता, अटैकिव नहीं है, हमेशा भारत डिफेंसिव रहा है और यही कारण है कि भारत ने कभी भी किसी देश पर आगे बढ़कर आक्रमण नहीं किया है। भारत का मानना है कि युद्ध समस्या का हल नहीं है, बल्कि एक नई समस्या की शुरुआत है, परंतु धैर्य की नीति को भारत की कमजोरी नहीं माना जाना चाहिए, क्योंकि समय-समय पर भारत ने अपने ऊपर आक्रमण करने वालों को करारा जवाब भी दिया है। और अब आजकल के टाइम में कुछ भारत की विदेश नीति के पॉइंट बदल भी गए हैं। जैसे तो उसमें हम बदलती भारतीय विदेश नीति के कुछ पॉइंट देखते हैं कि भारत की वर्तमान विदेश नीति की सबसे खास विशेषता यह है कि इसमें पूर्व की सभी नीतियों की अपेक्षा अब जोखिम उठाने की प्रवृत्ति अधिक है, यानी भारत अब स्टेप लेता है आगे बढ़कर और बीच का मार्ग निकालने की कोशिश नहीं करता। पहले हमेशा ये होता था कि भारत हमेशा बीच का मार्ग निकालता था। भारत अपनी दशकों पुरानी सुरक्षात्मक नीति यानी सेल्फ डिफेंस की नीति को बदलते हुए कुछ हद तक आक्रामक नीति की ओर भी अग्रसर हो रहा है। इसका एग्जाम्पल डोकलाम में भारत की कार्रवाई और वर्ष 2016 में जो उरी आतंकी हमलों के बाद पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की गई, वो इस भारतीय नीति का उदाहरण है कि भारत अब आक्रमण भी करेगा। कई जानकारों का मानना है कि भारत की वर्तमान विदेश नीति के विचारों और कार्रवाई की स्पष्टता दिखाई देने लगी है। बदलते वैश्विक राजनीतिक परिवेश में भारत अपने आर्थिक और राजनीतिक हितों की पूर्ति के लिए किसी भी औपचारिक समूह पर निर्भरता को अब सीमित कर रहा है, यानी अब वो किसी यूएनओ पे डिपेंड नहीं कर रहा, वो सार्क पे डिपेंड नहीं कर रहा, वो गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों पे डिपेंड नहीं कर रहा, ठीक है, वो आत्मनिर्भर बनने की ओर अग्रसर है। यानी अब हमें अगर किसी देश से लड़ना पड़ेगा तो ये नहीं है कि हमारे साथ कोई महाशक्ति खड़ी होगी तभी हम लड़ पाएँगे, तो कोशिश ये है कि हम अपनी लड़ाई खुद लड़ सकें। भारत ने अपनी विदेश नीति में संतुलन बनाए रखने का एक महत्वपूर्ण कार्य किया है और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है अमेरिका और रूस के साथ भारत के संबंध, यानी भारत ने दोनों के साथ बैलेंस रिलेशन बना रखे हैं। रूस जहां एक और हमारा परंपरागत मित्र है तो वहां अमेरिका भी हमारा नया मित्र है।
और ये जो समीकरण है, ये डे बाय डे बनते और बिगड़ते भी रहते हैं, परंतु फिर भी हमने दोनों को अपना मित्र बना रखा है और इसी कारण भारत का जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का महत्व है, वो दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है। तो ये बच्चों, आपको एक प्रश्न जो आपका इम्पोर्टेंट बनता है कि भारत की विदेश नीति की प्रमुख विशेषताएँ क्या है, भारत की विदेश नीति के प्रमुख सिद्धांत क्या है, तो उसका आंसर आपको इस वीडियो में मिल गया होगा। ठीक है, अगले वीडियो में हम देखेंगे भारत अमेरिका रिलेशन और जो चार देश दिए, चारों के हम कंटिन्यू इसको नेक्स्ट वीडियोस में पढ़ेंगे। तब तक आप लोग घर पे रहिए और सुरक्षित रहिए, अपना ध्यान रखिए।